हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं WORKSHEET NO. 147। आज की तारीख है 18/1/2021। क्लास 5 की WORKSHEET है ये। पुस्तक का नाम है रिमझिम और पाठ का नाम है एक दिन की बादशाहत। स्टूडेंट्स, आप सभी को याद रखना है, यहाँ पर आपको अपना नाम और यहाँ पर अपनी शिक्षक और शिक्षिका का नाम लिखना है। आइए देखते हैं इस WORKSHEET में क्या दिया गया है। तो इस WORKSHEET का जो पहला प्रश्न है बच्चों, वो क्या है? पहला प्रश्न है कि नीचे दिए गए चित्रों को पहचान कर उनके दो-दो विशेषण लिखना है। तो पहला जो चित्र है आप सभी को दिख रहा है कि ये चित्र किसका है? दांत का। तो दांत हमारे कैसे होते हैं? सफ़ेद होते हैं। कैसे होते हैं? सफ़ेद होते हैं। और क्या है इसका विशेषण? एक, एक होता है चमकदार। क्या हो जाएगा विशेषण एक और? चमकदार। तो दो विशेषण हो गए, सफ़ेद और चमकदार। ठीक है, इसके बाद अगला जो है आपका ये क्या है? एक औरत है। औरत, यहाँ पर इसका विशेषण क्या हो जाएगा? सुंदर। कैसा हो जाएगा? सुंदर। अगला जो इसका विशेषण हो जाएगा बच्चों वो क्या हो जाएगा? सुंदर के बाद अगला जो इसका विशेषण हो जाएगा वो हो जाएगा गुणवान। क्या हो जाएगा? गुणवान। इसके बाद बच्चों अगर बात करें यहाँ पर तो इसका विशेषण क्या हो जाएगा? इसकी नाक कैसी है? नुकीली है। इसकी नाक कैसी चित्र में दिख रही है? तो नुकीली दिख रही है। ठीक है, और क्या है? इसकी नाक लंबी है। और क्या है? लंबी है। तो इसके नाक को लेकर हमने क्या कर दिया, यहाँ पर दो विशेषण लिख दिए। अगली ये जो है ये क्या है हमारी कमीज। कमीज कैसी है? ये लाल है। कैसी है? लाल है। और कमीज का कपड़ा कौन सा हो गया? सूती। कैसा? सूती हो गया। ठीक है, इसके बाद बच्चों आइए बात करते हैं हम लोग अगले प्रश्न के बारे में। अगला प्रश्न हमारा क्या है? अगला प्रश्न है कि नीचे दिए गए शब्दों में वर्णों के नीचे सही जगह पर निकुंत लगाकर इन्हें कॉपी में दोबारा लिखिए। तो आइए देखते हैं निकुंत कहाँ कहाँ पर लगेगा। तो यहाँ पर रजिया में जो है, रजिया में जा के नीचे यहाँ निकुंत लगेगा, और फ़र्ज में यहाँ जो है जा के नीचे लगेगा, आवाज़ में यहाँ जा के नीचे लगेगा, फ़ौरन में फा के नीचे लगेगा, ज़रूरत में जा के नीचे निकुंत लगेगा। ठीक है, और इसके बाद गज़ल में जो है आपका कहाँ लगेगा? तो इस जा के नीचे निकुंत लगेगा। अगला जो प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर तीन। प्रश्न नंबर तीन में क्या बोला गया है? पाठ के आधार पर आरिफ के अब्बा के बारे में कुछ पंक्तियाँ लिखें और इन पंक्तियों में आए विशेषण शब्दों को गोला बनाकर बताइए। ठीक है, तो आइए देखते हैं क्या है ये पंक्ति। तो बच्चों ये जो पंक्तियों में क्या दिया गया है, क्या लिखा है हमने? तो आरिफ के अब्बा बहुत अच्छे थे, वह बहुत समझदार भी थे, उन्होंने आरिफ और उसके भाई को एक दिन की बादशाहत दी थी। तो यहाँ पर बच्चों जो बहुत अच्छे हैं ये क्या है? विशेषण है। ठीक है, और इसके बाद समझदार जो शब्द है ये भी क्या है? है विशेषण है। तो इन दोनों को आप गोला बनाकर लिख लेंगे। इसके बाद बच्चों आइए देखते हैं प्रश्न नंबर चार क्या दिया गया है। तो प्रश्न नंबर चार आपका दिया गया है कि पाठ के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देना है। तो पहला क्या है, सलीम व आरिफ के अब्बा एक दिन की बादशाहत क्यों मांगी? सलीम व आरिफ ने अब्बा से एक दिन की बादशाहत क्यों मांगी थी? तो आइए देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा। तो इसका उत्तर क्या है, सलीम व आरिफ ने अब्बा से एक दिन की बादशाहत, यहाँ पे जो है बाद शायद नहीं, यहाँ बादशाहत होगा, वो आप सही कर लीजिएगा। इसलिए मांगी क्योंकि वह सबको यह महसूस करा सके कि परिवार की पाबंदी से उन्हें कैसा महसूस होता है। तो याद रखिएगा, वो उन्होंने इसलिए बादशाहत मांगी क्योंकि वह यह महसूस कराना चाहते थे कि परिवार के बाकी लोगों को यह महसूस कराना चाहते थे कि उन्हें परिवार की पाबंदियों से कैसा महसूस होता है। अगला जो प्रश्न है बच्चों वो क्या है कि बच्चों एक दिन की बादशाहत मिलने का क्या फ़ायदा हुआ? यहाँ पर सलीम और आरिफ को जो एक दिन की बादशाहत मिली उससे उन्हें क्या फ़ायदा हुआ? तो इसका उत्तर क्या है, आइए देखते हैं। तो बच्चों इसका उत्तर क्या है, एक दिन की बादशाहत होने से बहुत फ़ायदा उन्हें हुआ था और उन लोगों की अगले दिन से परिवार के सभी लोगों ने जो जायज़ बातें होती थी, जो जायज़ मांग होती थी उनकी, वो मानने लगे थे। तो क्या है, उन लोगों की जो जायज़ मांगे हुआ करती थी अगले ही दिन से वो क्या होने लगी, परिवार के लोगों ने पूरी करने लग गए थे। ठीक है, अगला जो प्रश्न है आइए देखते हैं वो क्या है। तो प्रश्न नंबर पाँच आपका क्या है, अगर आप सभी को आरिफ की तरह एक दिन के लिए राजा बना दिया जाए तो आप राजा बनकर क्या-क्या करना पसंद करेंगे? तो वो आपको जो जो पसंद हो राजा बनकर करना वो आप यहाँ पर लिखेंगे। मेरी जो पसंद है मैं आपको बताता हूँ कि मैं क्या करता। तो अगर मुझे एक दिन का राजा बना दिया जाता बच्चों तो मैं क्या करता, मेरे जितने भी अधूरी इच्छाएं हैं मैं उन सभी को अपनी अधूरी इच्छाओं को क्या करता, पूरा करता। अगर आपका मन हो तो यही लाइन अपनी कॉपी में लिख लीजिएगा, वरना क्या करिएगा, अपने मन से जो आपकी मन में हो बातें वो आप वहाँ पर लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो आइए देखते हैं आपकी WORKSHEET में आगे क्या बताया गया है। तो आगे WORKSHEET आपकी अब बच्चों क्या हो गई है, ख़त्म हो गई है। और इसमें एक नोट दिया गया है कि निकुंत वाले शब्दों का अभ्यास करने के लिए आप अपनी पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ नंबर यानी पेज नंबर 91 में जाकर उनका क्या करेंगे, अभ्यास करेंगे। अभिभावकों के लिए सुझाव दिया गया है कि बच्चों से बात कीजिए कि अधिकार और कर्तव्य एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। अधिकार मिलने के बाद हमें हमेशा अपने अधिकारों का प्रयोग के बारे में नहीं सोचना चाहिए, अपितु कर्तव्यों को किसी प्रकार का जो है निभाना चाहिए और जो कर्तव्य हैं हमारे उन्हें भी किसी भी प्रकार से निभाना चाहिए। इसके बारे में हमें मालूम भी होना चाहिए। तो आप अपने बच्चों को ये क्या करेंगे, बात बताने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद बच्चों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों से शेयर करें। धन्यवाद बच्चों।